हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Patna Ranchi Vande Bharat express train के बारे में। आप लोग जानते हैं 24 अप्रैल के दिन ये वंदे भारत ट्रेन शुरू होने वाली थी, लेकिन कुछ टेक्निकल इशू के चलते ये वंदे भारत ट्रेन शुरू नहीं हो पाई। तो यहाँ पर एक बार फिर से एक नई डेट निकल कर आई है, जिसको आप लोगों ने थंबनेल में पढ़ लिया है। जी हाँ, दस मई के दिन वंदे भारत ट्रेन शुरू होने जा रही है और माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी पटना से रांची के बीच में इस वंदे भारत ट्रेन को हरी झंडी दिखाने जा रहे हैं। और पटना से रांची के बीच में लगभग 407 किलोमीटर के डिस्टेंस को ये ट्रेन 6 घंटे में कवर करने वाली है। तो आज की वीडियो में आप लोगों को कुछ इनॉग्रल के बारे में और इसके रूट, टाइम टेबल और स्टॉपेज के बारे में जानकारी दूंगा। और अगर आप लोग इसके इनॉग्रल वाले दिन यानी 10 मई के दिन इस ट्रेन में फ्री में सफर करना चाहते हैं तो उसके बारे में भी इस वीडियो में आप लोगों को जानकारी मिल जाएगी। तो एंड तक वीडियो को देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज की अपनी इस अपडेट को। तो दोस्तों पटना से रांची के बीच में इस वंदे भारत ट्रेन को दस मई को शुरू किया जा सकता है, जिसमें ये ट्रेन चार सौ सात किलोमीटर के डिस्टेंस को ज़्यादा से ज़्यादा साढ़े पाँच घंटे में तो कवर कर लेगी, मेरा ऐसा मानना है। लेकिन बताया जा रहा है छः घंटे का समय लगेगा। इस बीच ये ट्रेन एक सौ तीस किलोमीटर की पर आवर स्पीड से चलेगी। इसके रूट के बारे में अगर मैं बात करूँ तो ये ट्रेन पटना से निकलने के बाद जाकर जहानाबाद के रास्ते होते हुए गया जंक्शन पहुंचेगी। गया से निकलने के बाद ये ट्रेन कोडरमा हजारीबाग रोड के रास्ते होते हुए जाकर नेताजी सुभाष चंद्र बोस पहुंचेगी। उसके बाद Chandrapura junction, Bokaro steel city, Muri junction के रास्ते होते हुए जाकर रांची जंक्शन पहुंच जाएगी। तो यहाँ पर इसका ये रूट है और स्टॉपेज तो यहाँ पर अभी खैर निकलकर सामने नहीं आए हैं, लेकिन बताया जा रहा है कि ये ट्रेन रांची से सुबह साढ़े सात बजे निकलेगी और दोपहर में लगभग दो बजे के आसपास ये ट्रेन पहुंच जाएगी पटना जंक्शन। और वहीं पटना से साढ़े तीन बजे ये ट्रेन चलेगी और रात में साढ़े दस बजे जाकर ये ट्रेन पहुंच जाएगी दोबारा रांची जंक्शन पर। टाइम टेबल में थोड़ी सी गलती मुझे देखने को मिल रही है थर्टी मिनट्स की, तो यहाँ पर इस टाइम टेबल को अभी आप लोग रियल मत मानिए, ऑफिशियल अनाउंसमेंट का इंतजार करिए। आपको टाइम टेबल इसलिए बताया क्योंकि आप लोगों को कुछ लोग ये टाइम टेबल बता रहे होंगे इसलिए। तो दोस्तों आईसीएफ चेन्नई से बहुत जल्द ही पटना जंक्शन या रांची जंक्शन पर पहुंचने वाला है इस वंदे भारत ट्रेन का रेक। इस रेक में आप लोगों को बता दूं टोटल आठ कोचेस होंगे, लेकिन कुछ पुराने मीडिया लिंक्स में अगर हम लोग पढ़ रहे हैं तो उसमें देखने को मिल रहा है कि इसमें सोलह कोचेस लगाए जाएंगे। तो ये भी एक बड़ी कंफ्यूजन है। और सात मई के आसपास इसका ट्रायल भी हो सकता है। तो हालांकि अभी पहले कोच आने दीजिए, उसके बाद ट्रायल की संभावना बन पाएगी। दोस्तों इस वंदे भारत ट्रेन में एग्जीक्यूटिव क्लास और चेयर कार वाले कोचेस होंगे और उसके अलावा ये वंदे भारत ट्रेन एक सौ तीस किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चलेगी। एवरेज स्पीड इक्यावन किलोमीटर पर आवर की होगी। तो दोस्तों अब बात आती है इनॉग्रल रन में फ्री में सफर करने की। तो यहाँ पर आप लोगों को इनॉग्रल पास की जरूरत है। अगर आप लोगों को इनॉग्रल पास ना मिले तो कृपया करके इस ट्रेन में ना चढ़ें। देखिए दोस्तों बड़े ही कम शब्दों में मैं आपको समझाना चाहता हूं। सबसे पहली चीज आप लोग जानते हैं इनॉग्रल रांची से भी हो सकता है, पटना से भी हो सकता है। तो अगर इनॉग्रल पटना से होता है तो आप लोगों को ईस्टर्न रेलवे के हेडक्वार्टर में जाना होगा। अगर आप लोग पास आसपास से हैं तो आप लोग हेडक्वार्टर में जाइए और अपना पास बुक कराइए। और अगर आप लोग दूर से हैं तो मैं आपको सीपीआरओ सर का नंबर दे दूंगा। और अगर इस ट्रेन का जो इनॉग्रल है वो रांची से होता है तो मेरे पास जो रांची के यानी साउथ ईस्टर्न रेलवे बोर्ड के जो सीपीआरओ सर हैं उनका भी नंबर मेरे पास है, लेकिन मैं अभी उसको डिस्क्रिप्शन में नहीं डालूंगा।
जब इस ट्रेन का क्लियर हो जाएगा कि ये ट्रेन रांची से चलेगी या फिर पटना से, तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में वो नंबर दे दूंगा। आप लोग इस वीडियो को सेव कर लीजिए और इस वीडियो को देखकर अपना वो नंबर लीजिएगा, कॉल करिएगा, अपनी इनॉग्रल पास को बुक करा लीजिएगा। तो आज की वीडियो में मैंने आपको बहुत कम शब्दों में समझा दिया है, सारी चीज़ें समझ गए होंगे। तो चलिए आज की वीडियो में इतना ही रखते हैं, मिलते हैं बहुत जल्द एक और नई अपडेट के साथ। हम भी कोशिश करेंगे इस वंदे भारत ट्रेन के इनॉग्रल में विजिट करने के लिए और बाकी की जो इसकी जानकारी है किराए से संबंधित, इसका टाइम टेबल ऑफिशियल जो इसका जो निकल के आएगा ट्रेन नंबर वगैरह, वो आपको मैं अगली वीडियो में बताऊंगा क्योंकि अभी कुछ क्लियर नहीं है। तो आज की वीडियो में इतना ही रखते हैं, मिलते हैं बहुत जल्द एक और नई अपडेट के साथ। जब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। जय हिंद and God bless you all.